जय गुरु जी संगत जी। आज का टॉपिक है कैरेक्टरलेस। गुरुजी ने क्यों कहा कि कैरेक्टरलेस होना महापाप है? मैं तुम्हारे हर तरह के गुण, आपके गुनाह माफ़ कर देता हूँ, लेकिन अगर आप कैरेक्टरलेस हो जाते हो तो मैं आपको माफ़ी नहीं देता। गुरुजी ने यहाँ तक भी बोला कि अगर आपने किसी का खून भी कर दिया, मैं वो भी माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन आप अगर करेक्टरलेस हो जाते हो तो उसकी माफ़ी नहीं है। क्यों कैरेक्टर को गुरुजी ने इतना महत्व दिया? क्यों हर धर्म में कैरेक्टर को लेके बहुत ऊँचा स्थान दिया गया है? क्योंकि कैरेक्टर एक ऐसी चीज़ होती है जो आपकी परिभाषा बताता है कि आप कैसे हैं। सबसे बड़ा कर्माज हमें किसी का लाइफ पार्टनर तोड़ने में जो पाप लगता है, जो दोष लगते हैं, ये सबसे बड़ा कर्मा होता है, क्योंकि ये ही वो प्यार होता है। हम <clears throat> जो हम हर किसी को छोड़ के, दुनिया छोड़ के, जहां छोड़ के, हम सबने स्टोरियाँ सुनी है, लैला मजनू, हीर रांझा, कि उन्होंने दुनिया जहां की इच्छा सोचे बिना कैसे एक दूसरे के लिए कैसे वो मर मिटते हैं, ये ऐसा प्यार होता है। तो जब अगर कोई करेक्टर लेस इंसान किसी का सिर्फ टाइम पास करने से ही अगर उसके कैरेक्टर में नुक्स है, चाहे वो उसको ज़्यादा मजाक ही करने की आदत है या किसी के साथ ज़्यादा इन्वॉल्व होने की आदत है, तो वो किसी का घर खराब कर देता है जाने अनजाने से ही। ये एक शुरुआती लक्षण है। <clears throat> और कई लोग होते हैं बिना बात पे, आज की डेट में देखिए गुरु संगत आपस में बहुत एक दूसरे से जुड़ रही है, नंबर बहुत जल्दी एक्सचेंज हो रहे हैं। कोई भी सिर्फ जय गुरुजी बोल देने से या गुरु संगत हो जाने से गुरुजी के नाम पे बहुत इजीली हमारी जो फीमेल संगत है, आंटी संगत है, वो नंबर्स एक्सचेंज कर लेते हैं गुरुजी के भरोसे पर ही। अंकल, अंकल भी कोई भी सेफ नहीं, आंटी हो या अंकल हो, क्योंकि हर तरह की दुनिया है। तो मेन बात ये आती है कि संगत के बीच में हमारे गुरुजी हैं रिश्ता बांधने वाले, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं अवेयर ज़रूर रहना है इस बात पे, चाहे संगत हो या नॉन संगत हो, क्योंकि हम तो सारे ही शिव भक्त हैं, शिव परिवार है, ये सारा संसार हमें शिव जी जी ने बनाया है, तो हम ऑलरेडी उनके हम एक परिवार ही तो बन के आए हैं। तो हमें अपना कैरेक्टर मेनली अगर हम गुरु संगत हो चुके हैं तो हमें बहुत ज़रूरत है संभालने की, क्योंकि अगर गुरुजी को मानने के बाद, उनकी शरण में आ जाने के बाद उनकी हमने ये बहुत अहम बात ही ना समझी और हम किसी और को ना समझा पाए तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। ये तो वो बातें हो गई कि हमने गुरुजी को तो मान लिया और गुरुजी की बातें नहीं मानी। तो ऐसे आपके काम नहीं बनेंगे। कोई लोग कहते हैं कि हम तो बहुत टाइम हो गया, हमारे साथ चमत्कार नहीं हुआ, हमारे ये काम नहीं बने। तो आप गुरुजी के जितने भी वचन हैं और उससे सर्वश्रेष्ठ सबसे ऊपर टॉप पे ये वाला वचन है। तो अपने आप को संवारना शुरू करें, जो उन अपने गुरुजी ने छोटी छोटी बातों में रैंडमली अपनी संगत से बात करते करते अपनी कुछ बातें जो शेयर की, जो डिवाइन बातें थी या नॉर्मल बातें थी, उसी से हम सीख रहे हैं। तो गुरुजी ने ये बात भी शेयर की थी। तो अपना कैरेक्टर संभालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी सबसे ज़्यादा बददुआएँ लगती है। ये बददुआ जन्म जन्म तक आपका साथ और पीछा नहीं छोड़ सकती। ये एक तरह से शराब की तरह हो जाती है। आप चाहे जाने अनजाने किसी पेयर को अलग कर दें या जानबूझ कर किसी को पेयर किसी का अलग कर दें, या शिव महापुराण में एक पतिव्रता स्त्री का स्थान बहुत ऊँचा पाया गया है, बहुत ऊँचा बोला गया है। तो आज के इस कलयुग में तो कोई पतिव्रता तो नहीं हो सकती, इतना इतने ज़्यादा रूल्स होते हैं। लेकिन हाँ, कम से कम एक हैप्पी मैरिड लाइफ में अगर कोई करेक्टर लेस इंसान आ जाता है या उन दोनों कपल में से कोई करेक्टरलेस हो जाता है तो वो महापाप है। कहते हैं कि जानवर को भी अकेला नहीं रखना चाहिए, उसको भी उसके पेयर के साथ रखना चाहिए। ये पुण्य है। अगर दो सिर मिलाने से पुण्य की प्राप्ति होती है, किसी का रिश्ता हम करा देते हैं तो हम कहते हैं ना चलो जी हमने शादी करा दी, अब हमें पुण्य मिले, हमने इन दोनों को मिलवा दिया, हमें अब पुण्य मिलेगा। तो तुड़वाने से पाप भी मिलते हैं। तो किसी भी गुरु संगत से भी, चाहे आंटी हो, आंटियां से मिलो या किसी को भी गंदी नज़र से नहीं देखे, कम से कम गुरु संगत तो नहीं देखे, क्योंकि बहुत इजीली नंबर एक्सचेंज हो जाते हैं। ये मैंने पहले भी बोला है। अपने करेक्टर में रहें, अपने हद में रहें। अगर इस चीज़ को आप नहीं ठीक कर पा रहे, आपका माइंड अभी साफ नहीं हुआ है, आपकी आत्मा शुद्ध नहीं हुई है, क्योंकि इस कलयुग में बहुत मुश्किल है अपने करेक्टर को संभालना, चाहे वो आंटी संगत हो या अंकल संगत हो, दोनों में से कोई भी हो सकता है। क्योंकि कई लोग गुरुजी के नाम पे भी गुरुजी के लिए झूठ बोलकर हम मंदिर जा रहे हैं, तो ये सब चीज़ें भी कई जगह देखी गई है। हर इंसान एक बराबर नहीं है, श्रद्धावान भी बहुत आते हैं।
और भीड़ भी बहुत आ रही है गुरुजी के दरबार पर। तो जो भीड़ है, जो सिर्फ एक गुरुजी का नाम सुनते ही दौड़ पड़ रही है, तो वो एक तरह से भीड़ ही है और संगत वही है जिसने गुरुजी के सारे वचनों को मान लिया और उस पर काम कर रही है। तो गुरुजी के नाम पे झूठ बोल के अपने घरों से लेट घर पहुंचना और उस नाम पे किसी और के साथ संगत के नाम पे बोल के किसी के साथ भी गुरुजी के मंदिर का बोल के निकल पड़ना, ये भी बहुत बड़ा महापाप है, महा झूठ है और ये भी एक करेक्टरलेस को दर्शाता है, क्योंकि आप जाने अनजाने किसी के करेक्टर पे, अपने करेक्टर पे, गुरुजी के, सबके, हर किसी पे आप दाग लगा रहे हैं। तो मेन, सबसे ज्यादा मेन आप गुरुजी को अगर आज्ञा का पालन नहीं कर सकते तो गुरुजी का नाम भी खराब करने का हमें कोई हक नहीं है। तो अपने करेक्टर को संभालना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपको गुरु कृपा, गुरु जी की असीम कृपा जो बरसती है वो कभी भी प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि गुरु जी ने अपनी बेटियों को, जो भी गुरु संगत हैं उनको अपनी बेटियां बोला है, संगत नहीं बोला। जो भी फीमेल आंटियां होती थी, अगर गुरु जी की बेटियों पे कोई गंदी नज़र उठाता है तो वो गुरुजी की नज़रों से कभी भी नहीं बचेगा। और अगर कोई फीमेल संगत, फीमेल आंटी अगर कुछ गलत करती है तो वो भी गुरुजी के निगाह से कभी बच नहीं पाएंगी। ये लोग सिर्फ भटकते रहेंगे, शायद जन्म जन्म तक भटकते रहेंगे, क्योंकि गुरुजी एक ऐसी बहुत बड़ी पावर है जो कलयुग में हमें एक सौगात के रूप में मिली है। अगर इधर भी हम ना सुधरे, अगर इधर इस, इस पावन पवित्र धाम में आके भी अगर हमारे, हमारे अंदर बदलाव ना आए तो हमसे बड़ा कोई पापी है ही नहीं। तो वो इंसान जन्म जन्म तक सिर्फ भटकता ही रहेगा, वो कभी भी नहीं बदलेगा। तो अपनी नज़र संभालिए, अपना दिल संभालिए, अपनी आत्मा संभालिए। ये क्लिनजिंग है जो कि मंत्र जाप करने से, आपको गुरबानी सुनने से और गुरु जी के स्वरूप से बात कर रही है, नहीं बदल पा रहे तो गुरु जी से बात कर रही है। और अगर किसी की भर घर परिवार मान लो कोई बहुत सुखी है, हम में ये भी होता है जेलसी हो जाती है कि भैया उसको बहुत हस, अच्छा हस्बैंड मिला है या उसकी तो वाइफ बहुत अच्छी है, मेरी तो अभी शादी भी नहीं हुई या मेरी शादी होके टूट गई, ऐसी सोच भी नहीं रखनी। गुरुजी ने मना किया है कि जिसको जो मिलता है वो उसको उसके कर्मों के हिसाब से मिलता है। तो किसी के लिए आपको सोच में भी गलत नहीं सोचना, तो वो भी आपके कर्मा बन जाते हैं। और इस बात से गुरुजी बहुत गुस्सा होते हैं। तो इसलिए किसी हैप्पी कपल को देख के आप सिर्फ ब्लेसिंग्स दें, कभी भी उनको नज़र लगाने के लिए या उन पे उटपटांग बातें बनाए नहीं बनाए या आप जरिया ना बने उन्हें तुड़वाने का। हमेशा ब्लेसिंग्स दीजिए तो ही ब्लेसिंग्स मिलेगी, अच्छा बोलेंगे तो ही अच्छा होगा। किसी को मिलवाने का काम करेंगे तो आप तभी आपको गुरुजी की कृपा से आने वाले टाइम में कुछ ऐसा भाग्य खुलेगा कि आपको भी ऐसे ही प्यार करने वाले लोग मिल जाएँगे, चाहे वो आपके लाइफ पार्टनर के रूप में हो या माँ बाप के रूप में या फ्रेंड्स के रूप में हो या भाई बहनों के रूप में हो। तो हमेशा हर किसी को मिलाइए, मिलाने की कोशिश करिए, ब्लेसिंग्स लीजिए और करेक्टरलेस होने से बहुत बहुत जितना हो सके आप बचिए। जय गुरु जी, SHUKRANA GURU ji.